देखिए, कहते हैं जब तन अपवित्र हो जाता है, जब शरीर गंदा हो जाए, मैला हो जाए, तो हम नहाते हैं, साबुन शैम्पू यूज करते हैं और साबुन से, शैम्पू से शरीर को हम साफ करते हैं। लेकिन अगर मन मैला हो जाए तो उसके लिए क्या करोगे? हाँ, किसी के पास में जवाब है? प्यार से बोलो, जोर से बोलो न जी। शरीर गंदा हो जाए तो साबुन शैम्पू लगा लेंगे, लेकिन मन मैला हो जाए तो उसके लिए केवल एक साधन है, भागवत कथा श्रवण पान करेंगे। ये भागवत गंगा ऐसी है, हमारे मन के गंदगी को, मन के मैल को धो करके साफ कर देती है। आप इस पंडाल में बैठे हैं और यहाँ बैठ करके अपने भीतर से, अपने अंतर हृदय से कभी किसी का बुरा मत सोचिएगा, क्योंकि आप यहाँ पर आए हैं तो मन के मंजन करने के लिए आए हैं। जितना कथा आप सुनोगे उतना ही मन निर्मल होता चला जाएगा। जब भागवत कथा के माध्यम से मन को साफ किया जाता है, आत्मा को शुद्ध किया जाता है, तब जाकर के प्रभु आकर के आपके सुंदर मन में विराजमान हो जाएंगे। इसलिए भाव से कथा में हम सभी प्रवेश करेंगे। सर्वप्रथम सुंदर श्लोक श्रीमद् भागवत कथा के बारे में पद्म पुराण में बताया गया। भागवत जी ने अपनी तारीफ स्वयं नहीं किया, पद्म पुराण ने भागवत जी की प्रशंसा किया। सर्वप्रथम श्लोक आता है, सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयं नुमः। सच्चिदानंद रूपाय, सत चित आनंद रूपाय, सच्चिदानंद भगवान का हम सभी वंदन करते हैं। भागवत जी के महात्म्य के प्रथम श्लोक में भगवान के बारे में बताया। देखो, आप सभी बैठे हैं तो भगवान से प्रेम करने के लिए बैठे हैं, और प्रेम करने से पहले उनके बारे में पता होना भी बहुत जरूरी है।
आप अगर किसी से प्रेम करोगे तो केवल उसके सौंदर्य को, उसके शरीर को देख करके, उसके सुंदर चेहरा को देख करके प्रेम नहीं करना चाहिए। अगर प्रेम करना है तो रूप के साथ में गुण का भी देखना बहुत जरूरी है। आप जिसे प्रेम करो वो गुणवान हो, रूपवान तो हो लेकिन गुणवान होना अधिक जरूरी है। और हम सभी आज से लेकर के ठाकुर जी से प्रेम करने के लिए आज से हम प्रारंभ कर रहे हैं। वैसे आप लोग बहुत बड़े भक्त तो हो, लेकिन वास्तविक प्रेम भगवान से करने के लिए हम इस स्थान में बैठे हैं और ठाकुर जी के गुण को जानना भी बहुत जरूरी है।